मैं अब इसी देखकर तो यही लगता है कि साल स्टार किट्स का दबदबा रहने वाला है लेकि लगता है कि सारी स्टार किट्स को सैफ अली खान की लादली बिठिया सार अली खान पीछे छोड़ने वाली है हमारी ये स्टोरी देखकर आप भी कुछ रही कहेंगे देखिए क्या नयाद हमाका करने वाली हैं सारा अली खान तो शान सिंग राजपूत की साथ के दारनाथ से वही लगता है कि सारा अली खान की डेब्यू से पहले ही ये फिल्म इंडस्ट्री उनकी मुरीद हो गई है सब उनके कायल हो गए हैं तबी तो देखिया आए दिर उनकी दूसरे प्रोजेक्ट्स की खबरे आती रहती है कुछ दिन फहले ही हमने आपको बताया था कि उन्हें फेमस डारेक्टर आशुतोष गवारिकर ने अपनी नेक्स फिल्म के लिए अप्रोज किया है लेकिन फिल्म के आक्टरस कौन होंगी ये अभी फाइनल नहीं हो पाया था लेकिन अब कहा जा रहा है कि इस फिल्म में कोई और नहीं बिल्की सारा अली खान ही नजर आने वाली है जिहां पहले खबर ही थे कि फिल्म में कट्रीना कैफ है लेकिन कट्रीना फिलहाल काफी बिजी चल रही है फिर खबर आई कि फिल्म में TV आक्टर इसमरणाल नजर आ सकती है पर अब खबर है कि फिल्म में सारा अली खान को साइन किया जा सकता है और यी रिमांट खुद रितिक नहीं की है यहां से पहले खबर थी कि रितिक और सारा करण जोहर की धर्मा प्रोडक्शन की किसी रोमांटिक कॉमेडी में साथ नजर आने वाले थे लेकिन उधर बात नहीं बनी रितिक ने खुद अपने सुपर्टिटी डिरेक्टर विकास बहल को सारा का नाम सुझाया है और माना जा रहा है कि सारा का नाम लगबग फाइनल है लेकिन दिक्कत बस इस बात की है कि अभी शेक कपूर ने के दारनाथ की रिलीस तक कोई प्रोजेक्ट लेने से मना किया हुआ है देखते है रितिक के इस बिग प्रोजेक्ट को सारा कैसे मैनेज कर पाती है या फिर ये बिग प्रोजेक्ट उनके हाथ से इस बाहर नेकल जाएगा Bureau Report, IBC 24 ये वे बिग जाएगा